स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel ExAm Warriors पे। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं पटवार भर्ती और ट्रेनिंग के बारे में। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पटवार डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है। अब यही बात है कि फाइनल जो रिजल्ट कब तक आएगा और कब तक ज्वाइनिंग मिलेगी और क्या रहेगा ट्रेनिंग का समय, तो इस बारे में हम आज के वीडियो में बात करने वाले हैं। आज के वीडियो में जितनी भी जानकारी है वो हमने हमारे आसपास से जुटाई है, तो यहाँ पर कुछ ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन जो वास्तविक है वो हम इस वीडियो में बताने की कोशिश करेंगे। तो आज का वीडियो आपको पूरा देखना है, आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहली बात आती है कि कब इसका रिजल्ट आएगा, कब इसका जो है ट्रेनिंग स्टार्ट होगी और कब तक इसकी ज्वाइनिंग मिलेगी और पहले दो वर्ष में आपकी सैलरी क्या रहने वाली है और दो वर्ष के पश्चात आपकी सैलरी क्या रहेगी। तो ये सभी हम बातें करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला है कि फाइनल परिणाम कब तक आएगा। तो अभी तक की जितनी भी न्यूज़ है उसके अनुसार दो से ढाई महीने का समय लगेगा, यानी कि जुलाई के महीने में जो है आपका रिजल्ट आ सकता है। तो जो फाइनल रिजल्ट है वो जुलाई तक आएगा, जिसमें कि पाँच हज़ार छः सौ दस अभ्यर्थियों के रोल नंबर होंगे, यानी कि कौन-कौन अभ्यर्थी पास हुए हैं उन सभी के रोल नंबर होंगे, उनका नाम होगा। ठीक है दोस्तों, तो ये जो रिजल्ट है ये जुलाई तक आ सकता है, यानी कि जुलाई के महीने में आने के पूरे चांस है कि आपका फाइनल जो रिजल्ट है वो जुलाई के महीने में आ जाएगा। और पाँच हज़ार छः सौ दस जो कि टोटल पोस्ट है इनके वहाँ पर रोल नंबर दिखाए जाएंगे और साथ ही आपकी जो फाइनल कट ऑफ है वो भी बता दी जाएगी। अगली बात आती है कि ट्रेनिंग कब से स्टार्ट होगी। तो जब फाइनल रिजल्ट आ जाएगा तो इसके भी दो से तीन महीने के जो अंदर है आपकी ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगी। ये जो पूरा चांस है कि आपकी ट्रेनिंग जो है ये सितंबर अक्टूबर के महीने में स्टार्ट हो सकती है। तो आपकी ट्रेनिंग जो है ये सितंबर या अक्टूबर के महीने में स्टार्ट होगी। अगली बात आती है कि कहाँ पर होगी ट्रेनिंग और कितने महीने का जो है कितने समय का होगा। तो आपको याद रखना है ये जो ट्रेनिंग है ये नौ महीने की होती है। ठीक है दोस्तों, पिछली बार जो है ये नौ महीने की ट्रेनिंग थी, लेकिन अंत में जाते जाते इसे छः महीने का कर दिया गया था, यानी कि पिछली बार जो ट्रेनिंग हुई थी वो छः महीने की हुई थी। तो ये जो है ये राजस्व मंडल पर डिपेंड करता है कि कितने महीने की ट्रेनिंग होगी। वैसे देखा जाए तो नौ महीने की ट्रेनिंग रखी जाती है, लेकिन अगर उन्हें यानी कि राजस्व मंडल को पटवारियों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है तो उस ट्रेनिंग के समय को कम कर दिया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो इस ट्रेनिंग का जो समय है वैसे तो नौ महीने रखा गया है। इस नौ महीने में क्या होता है, सबसे पहले आपका एक ट्रेनिंग होती है, फील्ड फील्ड ट्रेनिंग होती है, यानी कि जहाँ पर आपको सिखाया जाता है कि आपको काम किस प्रकार करना है जब आप Patwari बन जाते हैं। इसके बाद तीन महीने की ट्रेनिंग जो होती है वो आपके किसी के अंडर में होती है, यानी कि आपको कहीं पर भेजा जाता है कि आपको वहाँ पर तीन महीने रहकर जो है अपना काम करना है, यानी कि सीखना है किसी के साथ रहकर, जैसे कोई Patwari हो सकते हैं या फिर कोई जो गिरदावरी होते हैं इनके साथ आपको रहकर काम करना होता है। ये जो समय होता है तीन महीने का होता है और इसी तीन महीने में आपको एक फ़ाइल भी बनानी होती है, यानी कि एक फ़ाइल मेंटेन करनी होती है इस तीन महीने के लिए, जो कि आपके अंत में जाकर तहसील द्वार के द्वारा जो चेक की जाती है। साथ ही आपकी जब ट्रेनिंग खत्म हो जाती है उसके बाद आपका एक एग्ज़ाम होता है। ये एग्ज़ाम आपका पास करना ज़रूरी होता है, लेकिन ऐसा नहीं कि आपने एग्ज़ाम दिया आपने उसमें अगर आप फेल हो गए तो आपको बाहर कर दिया जाएगा। ये जो एग्ज़ाम होता है ये आपका दो से तीन बार यानी कि तीन बार आप दे सकते हैं। इसमें टाइम होता है कि तीन बार जो है आप इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं और आपको पास करना होता है। और एग्ज़ाम कोई भी मुश्किल नहीं होता है, जो भी आपने सीखा है इन नौ महीनों में उसी के आधार पर जो है आपका एग्ज़ाम होता है।
और इसमें आप पास हो जाते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर आपका नौ महीने की ट्रेनिंग होती है। वैसे अगर देखा जाए तो छः महीने की हो सकती है और उसके बाद तीन महीने का अलग से जो आपका जो ट्रेनिंग का वो होता है वो हो सकता है, यानी कि लगभग साल भर तक आपकी ट्रेनिंग चलती है। तो यहाँ पर अगर बात करें तो जिस भी ज़िले में पदों की संख्या सौ है, यानी कि सौ से अधिक अगर आपके किसी भी ज़िले में पदों की संख्या है तो वहाँ पर आपकी ट्रेनिंग हो सकती है। जैसे कि मान लीजिए कोई जिला है, जैसे कि मान लीजिए धौलपुर है, धौलपुर में सीटों की संख्या सिर्फ अस्सी यानी कि अस्सी पद है धौलपुर में, तो यहाँ पर आपकी ट्रेनिंग नहीं होगी। इसके पास में जो भी जिला होगा, हो सकता है वो भरतपुर में हो या फिर जो जयपुर में हो या कोटा में हो, कहीं पर भी आपकी ट्रेनिंग हो सकती है। इसके निकटवर्ती जहाँ पर भी सौ से अधिक सीटें हैं वहाँ पर आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो सकती है। तो यहाँ पर यही बात थी कि जिस भी ज़िले में पदों की संख्या सौ से अधिक हो वहीं पर ट्रेनिंग होगी, अगर कम है तो वहाँ पर ट्रेनिंग नहीं होगी, और अगर वहाँ पर सौ से कम सीटें हैं तो नज़दीकी ज़िले में हो सकती है ट्रेनिंग। और यहाँ पर कुछ ज़िलों के नाम जो मैंने खुद ने जो है आपके जो जो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट था, ऑफिशियल जो आपका आया था उसके अंदर से निकाला है कि यहाँ पर जो है सौ से कम पद है इन ज़िलों में। देखा जाए तो सीकर, कोटा, करौली, जैसलमेर, झुंझुनू, हनुमानगढ़, दौसा और धौलपुर, ये वो ज़िले हैं जहाँ पर पदों की संख्या सौ से कम है। तो यहाँ पर पूरे चांस बनते हैं कि इन ज़िलों में जो है आपका ट्रेनिंग नहीं होगी, तो नज़दीकी ज़िले में आपको ट्रेनिंग दी जा सकती है। जैसे सीकर वाले जयपुर में जा सकते हैं, कोटा वालों को ट्रेनिंग आसपास में कहीं मिल सकती है, जैसे कि बारां में या सवाई माधोपुर में मिल सकती है। कलोल करौली है, जैसलमेर वालों को हो सकता है बाड़मेर, बीकानेर जो है यहाँ पर या जोधपुर में इनकी ट्रेनिंग हो सकती है। तो इस प्रकार जो है आपकी ट्रेनिंग जो होगी वो आपके नज़दीकी ज़िले में हो जाएगी, अगर आपके ज़िले में सीटों की संख्या जो है, पदों की संख्या सौ से कम है तो। तो यही पर आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर जहाँ पे भी पदों की संख्या कम होगी वहाँ पर आपकी ट्रेनिंग उसके बगल के ज़िले में हो जाएगी। ट्रेनिंग का समय कितना होगा तो प्रतिदिन छः घंटे की ट्रेनिंग होगी आपकी, नौ से तीन या दस से चार का टाइम हो सकता है। ठीक है दोस्तों, नौ से तीन या दस से चार का जो है आपका समय हो सकता है। छः घंटे की आपकी प्रतिदिन ट्रेनिंग होगी और सप्ताह में पाँच दिन होंगे। सोमवार से शुक्रवार आपकी जो है ट्रेनिंग चलेगी। जैसा कि आपने देखा था कि आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी सोमवार से शुक्रवार के बीच में था, शनिवार और संडे का नहीं था। उस समय जो राजस्व मंडल की जो होता है अवकाश रहता है, उस हिसाब से यहाँ पर जो है आपका पाँच दिन की ट्रेनिंग होगी। सप्ताह में पाँच दिन ट्रेनिंग होगी और दिन में छः घंटे आपकी ट्रेनिंग होगी। नौ महीने चलेगी ये ट्रेनिंग, जिसमें कि तीन महीने जो है वो भी शामिल है। ठीक है दोस्तों, हो सकता है ये तीन महीने अलग हो, क्योंकि नौ महीने जो चलेगी ट्रेनिंग, इसके अलावा तीन महीने आपके जो किसी के अंडर में रह के आपको काम करना है वो भी इसमें शामिल हो सकता है। ये बोर्ड जो है राजस्व मंडल पर डिपेंड करता है। ठीक है दोस्तों, अगर बात करें कितनी रहेगी सैलरी, तो प्रथम दो वर्ष में एक सैलरी नियत होती है, यानी कि जो प्रोबेशन पीरियड जो होता है उसमें आपकी सैलरी बहुत कम मिलती है और छुट्टियाँ भी आपको कम मिलती हैं। यहाँ पर छुट्टियों के नाम पर आपको पंद्रह सी एल दी जाती है। ठीक है दोस्तों, यानी कि पंद्रह छुट्टियाँ आप अपने अनुसार कर सकते हैं। इसके अलावा अगर राजस्व मंडल के द्वारा कोई और छुट्टी जो उनकी निर्धारित होती है वो छुट्टी आपको मिलती है, जो निर्धारित छुट्टियाँ होती है। इसके अलावा आपको पंद्रह सी एल ही मिलती है। दो वर्ष पश्चात जैसे ही आपके प्रोबेशन पीरियड खत्म हो जाता है उसके बाद आपकी सैलरी तीस हज़ार से तैंतीस हज़ार के बीच में हो जाती है।
ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर यह भी चीज़ है कि जो आपके प्रथम दो वर्ष है अगर ये इसी ट्रेनिंग में गिन लिए जाते हैं तो आपकी जो एक वर्ष तो आपका ट्रेनिंग में ही निकल जाता है। वैसे यही देखा गया है कि आपके जो ये दो वर्ष हैं ये इसी में गिन लिए जाते हैं। तो यहाँ पर अब आपका एक वर्ष बचता है जब आपकी सैलरी चौदह हज़ार रहती है और उसके बाद आपकी सैलरी तीस से तैंतीस हज़ार हो जाती है। इसके बाद आपके हर वर्ष जो है सैलरी कुछ बढ़ती जाती है। ठीक है दोस्तों, तो ये बाद में डिपेंड करता है कि आपकी सैलरी कितनी हो जाती है, लेकिन प्रथम दो वर्ष तक आपकी सैलरी चौदह हज़ार तक रहती है और दो वर्ष पश्चात आपकी सैलरी तीस से तैंतीस हज़ार हो जाती है। तो ये था हमारा वीडियो जिसमें बात यह है कि जुलाई में आपका रिजल्ट आ जाएगा, सितंबर अक्टूबर में जो है आपकी ट्रेनिंग जो है स्टार्ट हो जाएगी। उसके बाद आपकी नौ महीने तक ट्रेनिंग चलेगी। ये जो ट्रेनिंग होगी ये आपकी छः घंटे दिन में, यानी कि हर दिन छः घंटे होगी और सप्ताह में पाँच दिन ये ट्रेनिंग चलेगी और जो कि नौ महीने तक चलने वाली है। अगर आपके ज़िले में पदों की संख्या सौ से कम है तो आपको आपके नज़दीकी ज़िले में ट्रेनिंग मिल सकती है। ठीक है दोस्तों, और साथ में आपकी क्या सैलरी रहेगी वो भी हमने आपको बताई है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। साथ ही वे सभी जो आज चैनल पर नए हैं उन्हें वीडियो अच्छा लगे, उपयोगी लगे तो चैनल सब्सक्राइब करना न भूलें। Thank you. जय हिंद, जय भारत।